Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ भिंडी की सब्जी। भिंडी की सब्जी सभी को बहुत पसंद आती है, स्पेशली बच्चों के लिए तो भिंडी की सब्जी बहुत अच्छी लगती है। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ। मैंने सामग्री में लिया है 500 ग्राम भिंडी है, एक बड़ा साइज का प्याज लिया है, चार से पाँच कलियाँ लहसुन की जिसको मैंने बारीक काट लिया है, दो हरी मिर्ची, हींग, एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल है, आधा छोटा चम्मच राई, आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच सूखा धनिया और एक चम्मच नमक। सबसे पहले हम भिंडी को काट लेते हैं। एक दो बार अच्छे से वॉश कर लिया है भिंडी को हमने और सुखा लिया है। अब हमारी भिंडी अच्छे से सूख गई है। जब भी आप मार्केट से भिंडी ले तो पीछे से चेक करके लीजिए इस टाइप से कि ये हमारी भिंडी अच्छी है, ताज़ी है और फ्रेश है। अब हम भिंडी को काटना शुरू करते हैं। भिंडी के पीछे का पार्ट्स हटा देंगे। भिंडी को हमें इतनी साइज में काटना है। पीछे का पार्ट भी साइड से रख देते हैं। इस तरह हम सारी भिंडी काट लेंगे। भिंडी हमने काट ली है। इसके बाद हम प्याज काट लेते हैं। प्याज को थोड़ा सा मोटा काटेंगे। प्याज भी कट गई है। गैस पर कढ़ाई रख दी है। अब हम यहाँ पर तेल डाल देते हैं। मैंने सरसों का तेल लिया है और एक बड़ी चम्मच सरसों का तेल है। तेल गरम हो गया है। सबसे पहले हम हींग डालेंगे। जब भी आप भिंडी बनाइए तो हींग जरूर डालिए। इसके बाद जीरा, जीरा के बाद आधा छोटा चम्मच राई। इसके बाद हम लहसुन, हरी मिर्च डाल देते हैं। लहसुन को थोड़ा सा हल्का ब्राउन करना है। इसके बाद हम प्याज डालेंगे। भिंडी को हमें ब्राउन नहीं करना है, हमें बस एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छे से पकाना है। वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी कम ही डालिए भिंडी में। इसके बाद हम कटी हुई भिंडी डाल देंगे। मिक्स कर देते हैं।
भिंडी हमारी अच्छे से मिक्स कर ली हमने। भिंडी को ढककर पाँच मिनट के लिए पकाएँगे और स्लो फ्लेम पर पकाएँगे। पाँच मिनट हो गए हैं, अब हम भिंडी चेक कर लेते हैं। भिंडी काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। अब हम यहाँ पर सूखे मसाले डाल देंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच से थोड़ा ज़्यादा नमक है, नमक स्वादानुसार मिक्स कर देते हैं। भिंडी में नमक आप बाद में ही डालिए। स्टार्टिंग में अगर आप नमक डाल देते हैं तो भिंडी चिपचिपी होने लगती है, इसलिए आप भिंडी में नमक लास्ट में ही डालिए। पाँच मिनट के लिए हमें भिंडी को स्लो फ्लेम पर पकाना है, जिससे कि मसाले भिंडी में अच्छे से मिल जाएँ। भिंडी हमारी पक गई है, अब हम गैस को बंद कर देते हैं। हरा धनिया डाल देते हैं, मिक्स कर देते हैं अच्छे से। भिंडी की सब्जी हमारी बन के तैयार हो गई है। अब हम इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे। हमारी भिंडी की सब्जी बन गई है। अगर आपके कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.